अत्यों आज हमारा देश अपनी विविद्वता और विशालता के अनुरूप ही हर छेत्र में विकास के भी विशाल किर्तिमान बना रहा है 2020 में भारत ने करीब करीब 70 लाग करोड रुपिये का लेंदेन UPI से किया है Digital Transaction किया है आज भारत में पच्चास हजार से जादा स्टार्ट अप्स काम कर रहे हैं इन में से 10,000 से जादा स्टार्ट अप्स तो पिछले 6 महिने में बने हैं 2021 में भारत के नव जवानों ने कोरोना के इस कालखण में भी 42 यूनिकॉन बना कर एक नया इतिहास रच दिया है मैं अपने किसान भाई बेहनों को बताना चाहता हूं कि एक एक यूनिकॉन ये करीब करीब साथ हजार करोड रुपे से भी अधिक मुल्ले का स्टार्ट अप है इतने कम समय में इतनी प्रगती आज भारत के नव जवान की सफलता की नई गाता लिख रही है और साथियों आज जहां भारत एक और अपना स्टार्ट अप इको सिस्टिम मजबूत कर रहा है तो वहीं दूसरी और अपनी संस्कृती को भी उतनी ही गर्व से ससक्त कर रहा है काशी विश्वनाद दाम सुन्द्री करण परियोजना से लेकर केदारनाद दाम की विकास परियोजनाओं तक आदी संकराचारिय की समाधी के पुनन दिर्मान से लेकर माँ अन्पुरुना की प्रतिमा समेच भारत से चोरी हुई शैक्णों मुर्तियों को वापत लाने तक अयोध्य में राम मंदिर के निर्माण से लेकर दोला विरा और दूर्गा पुजा उत्सव को वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा मिलने तक भारत के पास इतना कुछ है देश के प्रती पूरी दुनिया का आकर्शन है और अब जब हम अपनी दरोहरों को मजबूत करने में लगे हैं तो निश्यत तोर पर टूरीजम भी बढ़ेगा और तिल्थातन भी बढ़ेगा